न्यू स्कीम को लेके जितने भी आपके क्वेश्चंस थे ICAP ने उनको एड्रेस किया है। मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो आपके रेलिवेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और उनके जवाबात में मैं आपको अपनी भी सजेशन दे रहा हूँ। आपने इस वीडियो का कोई भी पॉइंट मिस नहीं करना। आपका पहला क्वेश्चन ये था कि क्या एएफसी की बेस पे हमें पीआरसी लेवल एग्जाम्प्ट होगा? तो जी बिल्कुल, आपको एएफसी के बेस पे कंप्लीट पीआरसी लेवल एग्जाम्प्ट हो जाएगा। अगला आपका ये क्वेश्चन था कि अगर एएफसी हम दिसंबर दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस में जो अटैम्प्ट आएगी उसमें पास कर लेते हैं और जो स्कीम है वो मार्च 2022 में एप्लीकेबल होगी, तो क्या हमें पीआरसी लेवल फिर भी एग्जाम्प्ट होगा? जी बिल्कुल, आपको पीआरसी लेवल फिर भी एग्जाम्प्ट होगा। आपको additional exam introduction to accounting या Economics देने की ज़रूरत नहीं होगी। अगला आपका क्वेश्चन कि जो स्टूडेंट्स अभी सितंबर अटैम्प्ट में कैफ 1, 2 और 3 देने जा रहे हैं तो उनको न्यू स्कीम जब भी अप्लाई होगी तो क्या क्रेडिट्स मिलेंगे कैफ में? तो देखिए, आपको कैफ 1 और कैफ 2 इंट्रोडक्शन टू Accounting और Economics की बेस पे कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा। हाँ, बिजनेस लॉ का जो सब्जेक्ट है उसके बदले में जो न्यू स्कीम में कैफ के दो सब्जेक्ट हैं, ग्रुप 1 में बिजनेस लॉ जो कि 100 नंबर का है और ग्रुप 2 में, ग्रुप बी में जो आपका कंपनी लॉ है वो भी 100 नंबर के, ये दोनों सब्जेक्ट एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके पास। सबसे ज़्यादा फोकस जो है आपका बिजनेस लॉ पे होना चाहिए। तो आपका जो अगला क्वेश्चन था वो ये कि क्या हम जो अभी फ़ीस सबमिट करा चुके हैं कैफ 1 और कैफ 2 के लिए, तो क्या वो रिफ़ंड हो सकती है? तो ICAP ने कहा कि जी बिल्कुल वो रिफ़ंड हो सकती है, बट ये ख्याल कीजिएगा ये जो स्कीम है ये एक्सपोजर ड्राफ्ट है, ये फाइनल नहीं है, इसमें तब्दीलियां हो सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये था कि क्या हमें कैफ में फिजिकल क्लासेस लेनी पड़ेंगी, क्योंकि पहले ICAP की एक कंडीशन थी कि न्यू स्कीम में पॉसिबिलिटी है कि आपको फिजिकली स्कूल से क्लासेस लेना पड़े, कॉलेजेस से क्लासेस लेना पड़े। तो ये कंडीशन बिल्कुल नहीं है, आप ऑनलाइन क्लासेस भी ले सकते हैं, आप किसी से ट्यूशन भी ले सकते हैं, किसी से लेक्चर्स लें, वो आपकी अपनी सरदर्दी है, वो आप इजीली आप मैनेज कर सकते हैं। फिजिकल क्लासेस लेना मैंडेटरी नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो जो आपकी तरफ से क्वेश्चन रेज किया गया वो ये था कि जो स्टूडेंट्स कैफ में अभी तक अपनी अटेम्प्ट्स को यूटिलाइज़ कर चुके हैं और वो अभी ट्रांजिशन स्टेज में आएंगे, न्यू स्कीम में कैफ में जब वो जाएंगे तो उनकी क्या अटेम्प्ट्स काउंट होंगी, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनकी अटेम्प्ट्स कुछ कम रह गई हैं, तो क्या वो काउंट होंगी? तो यहाँ पे बिग नो, ICAP ने कहा कि वो आपकी काउंट बिल्कुल नहीं होंगी, वो आपको ट्रांजिशन पीरियड के मुताबिक वो आपको पास करने पड़ेंगे कैफ के एग्जाम। वो किस तरह के, अगर आपके सारे कैफ के एग्जाम्स रहते हैं, सारे के सारे कैफ के एग्जाम्स रहते हैं, तो फिर आपके पास 4 साल हैं, 4 साल में आपने कैफ क्वालिफाई करना है। और खुदा ना खास्ता अगर कैफ आपके 3 पेपर रह जाते हैं और 4 साल भी पूरे हो जाते हैं तो फिर आपको 24 महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे। अभी जो स्टूडेंट्स जिनके कुछ 3 पेपर रहते हैं या 4 पेपर रहते हैं तो उनके पास कितना टाइम होगा, 24 महीने, और उसमें आप 6 मंथ्स पर पेपर आप ऐड करते जाएं तो आपका ईजिली फार्मूला के मुताबिक आपका टाइम निकल आएगा। तो अभी आपकी नई स्कीम के मुताबिक ही अटैम्प्ट्स काउंट होंगी, पिछली अटैम्प्ट्स आप भूल जाएं। अच्छा, यहाँ पे एक और पॉइंट ये है, वो ये कि जो स्टूडेंट्स डिस्क्वालीफाई पहले हो चुके हैं, चाहे वो सीफेप लेवल पे हैं या कैफ लेवल पे हैं, तो क्या वो दोबारा इस स्कीम में आ सकते हैं?
इसका क्वेश्चन ना किसी ने किया और ना इसका जवाब मिला। तो इंशाल्लाह ये क्वेश्चन करेंगे ICAP से और देखते हैं कि क्या रिस्पॉन्स आता है, वो भी आपके साथ ज़रूर ज़रूर शेयर करेंगे। अच्छा, हमारी क्या सजेशन होगी, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप अभी कैफ वन टू थ्री ये देने जा रहे हैं तो आपकी सबसे ज़्यादा जो प्रायोरिटी होनी चाहिए वो बिज़नेस लॉ के सब्जेक्ट को होनी चाहिए, क्योंकि गोल्डन अटैम्प्ट होगी, इसके बदले में आपके दो बड़े एग्जाम बिजनेस लॉ और कंपनी लॉ दो एग्जाम होंगे। और सेकंड प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए बी एम बी एस। अगर वो आप इस बार पास कर लेते हैं तो जो न्यू सब्जेक्ट आ रहा है वो आपका एग्जाम्प्ट हो जाएगा। अच्छा, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन किया कि सर काइंडली आप हमें ये बताइए कि अभी अभी से अगर हम टाइम काउंट करें सितंबर अटैम्प्ट के लिए तो क्या हम बी एम बी एस का सब्जेक्ट एक क्या हम अभी से स्टार्ट करें, पहले हमने बिल्कुल क्लासेस नहीं ली हुई, तो क्या हम ये कर सकते हैं? देखिए, अगर तो आपका एक सब्जेक्ट है और आप अच्छे तरीके से प्लानिंग कर सकते हो, डेली के पाँच छः घंटे दे सकते हो, तो देन आपको जोर लगाना पड़ेगा और ये आप पास कर सकते हो। हाँ, एक बात है कि अगर आप बिजनेस लॉ पहली बार पढ़ने जा रहे हो तो फिर मैं नहीं रिकमेंड करूँगा, ये आपकी अपनी चॉइस हो सकती है। आई होप कि ये आपके जितने भी सवालात थे उनका आपको जवाब मिल गए होंगे, और कोई भी क्वेश्चन हो वो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। और आपने शहबाज साहब का चैनल का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दी है और कमेंट्स में भी पिन है, तो वो आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। फ़न टाइप का वहाँ पे आपको कंटेंट मिलेगा। तो अभी आप बिल्कुल परेशान ना हो, just focus on your studies and with planning, इंशाअल्लाह अल्लाह आपको पास करेगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।